Hi everyone, welcome back to Mindsutra. तो आज मैं बात करूंगी कि what to do when certain situations keep repeating in your life. कई बार होता है कि कुछ टिपिकल पैटर्न्स हमारी लाइफ में बार बार रिपीट होते हैं, तो ऐसा क्यों होता है और क्या हम कर सकते हैं, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। ऑल्दो ऐसा क्यों होता है I am not very sure, but जो मेरी स्टडी है, मेरे एनालिसिस है सिचुएशन के बारे में कि आ, इनके पीछे कुछ कारण हो सकते हैं जो हम इन तीन पॉइंट्स के थ्रू डिस्कस करेंगे। तो पहला है कि रेपिटेशन। जब कुछ चीज़ें रिपीट हो रही है, पहले तो हमारा ध्यान नहीं जाएगा, बट धीरे धीरे हम नोटिस करने लगेंगे कि सिमिलर चीज़ें हमारी हो रही है। या तो हम सेम काइंड ऑफ पीपल से टकराते हैं, रोल्स बदल जाते हैं, कैरेक्टर बदल जाता है, बट जो पर्सनालिटी टाइप है उन लोगों की वो सिमिलर है, इधर गुड वे और बैड वे। एंड uh, या फिर सिमिलर टाइप के सिचुएशंस आप बार बार एक्सपीरियंस करते हैं, अच्छे या बुरे, जैसे सिमिलर काइंड ऑफ झगड़े आप एक्सपीरियंस करते हैं। तो uh, ये एक साइन है मेरे हिसाब से यूनिवर्स का कि आपको कोई हिडन लेसन uh, इसमें छुपा हुआ है। तो पहले तो आप नोटिस करिए कि किस टाइप के आपके पैटर्न्स रिपीट हो रहे हैं, अंडरस्टैंड करिए कि उनके कॉमन ग्राउंड क्या है और उसके पीछे का बिलीफ क्या है, रूट बिलीफ। तो सपोज आप ऐसे लोगों को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करते हैं जो आपका फ़ायदा उठाते हैं, आपकी अच्छाई का फ़ायदा उठाते हैं बार बार। एक आध बार तो सबके साथ होता है, बट रिपीटेडली अगर वही हो रहा है तो मे बी कहीं ना कहीं आपका कोई सबकॉन्शियस बिलीफ है जिसके कारण आप उस टाइप के लोगों को अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो अगर सिमिलर सिचुएशंस हो रही हैं तो पहली बात तो ये कि आप कौन सी फ्रीक्वेंसी एमिनेट कर रहे हैं, मतलब कि आपकी एनर्जी लेवल ऐसी है कि आप उस टाइप के लोग या फिर उस टाइप की एनर्जी अट्रैक्ट कर रहे हैं आपकी लाइफ में। तो पहले ये नोटिस करिए कि किस टाइप के लोग आप अट्रैक्ट कर रहे हैं, किस टाइप के सिनेरियोज अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो वो ही आपकी एनर्जी लेवल है और वही फ्रीक्वेंसी से आप उस टाइप के लोग अट्रैक्ट कर रहे हैं। जैसे कि रेडियो स्टेशन है जो कैच करता है वो फ्रीक्वेंसी जिसको आप ट्यून करें, तो कहीं ना कहीं बाय डिफ़ॉल्ट आप उस चैनल से ट्यून्ड है जो इस तरह के एक्सपीरियंसेस आपको आपके लाइफ में अट्रैक्ट कर रहा है। तो उसे हमें लेवल अप करने की ज़रूरत है। मैंने एक वीडियो बनाया है इस पर, how to raise your vibration, उसे ज़रूर देखिए। एंड दूसरा है what lesson you can learn from it. तो जैसे कि मैंने पहले कहा कि अंडरलाइंग लेसन क्या है उसमें जानना बहुत ज़रूरी है कि सपोज़ आप ऐसे लोगों को अट्रैक्ट कर रहे हैं जो आप आपको बार बार छोड़ के चले जाते हैं, तो मे बी कहीं ना कहीं आपका सबकॉन्शियस बिलीफ ये है कि you are not good enough. तो ऐसे में हमें सेल्फ लव पर काम करना है, सेल्फ वर्थ पर काम करना है। इस पर मैंने एक रिसेंटली एक कोर्स लॉन्च किया, आप उसे ज़रूर चेकआउट करिए, जो बहुत ही छोटा कोर्स है। तीन दिन में लेस देन अंडर थर्टी मिनट्स में आप अपने सेल्फ वर्थ पे मास्टरी पा सकते हैं। Please check it out, link is in the description box.
और आखिरी पॉइंट है रीप्रोग्राम योर सबकॉन्शियस बिलीफ। तो जैसे कि मैंने पहले कहा कि डीप रूटेड बिलीफ सिस्टम के कारण ही आप सिनेरियोज और रिपीटेटिव पैटर्न्स अट्रैक्ट कर रहे हैं और उसे रीप्रोग्राम करना, रीराइट करना उस प्रोग्रामिंग को बहुत ज़रूरी है। तो ये आप कर सकते हैं एक लाइफ कोच या माइंडसेट कोच के मदद से, जो आपको हेल्प कर सकते हैं स्ट्रक्चर्ड वे में अपने थॉट पैटर्न्स चेंज करने को। इसके डिटेल्स मेरी वेबसाइट पे ज़रूर है, ज़रूर चेकआउट करिए। या दूसरा है कि अपने इनर वूंड्स को हील करना, वो भी एक कोच की मदद से कर सकते हैं, और अगर खुद से करना है तो उसके लिए जैसे कि मैंने पहले कहा कि ये कोर्स बहुत इफेक्टिव है, Self Worth Booster Formula, उसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो अगर आप अपने इनर वूंड्स पर काम करेंगे, अपने बिलीफ सिस्टम को रिकग्नाइज करेंगे और उसमें एफर्ट डालेंगे उसे रीप्रोग्राम करने के लिए, तो आपको चेंजेस दिखेंगे विद टाइम। तो ये थे तीन तरीके कि आप कैसे रिपीटेटिव पैटर्न्स को हैंडल कर सकते हैं। ऑल्दो काफ़ी मिस्टीरियस है जिस तरीके से हमारी लाइफ वर्क करती है, and there is no sure short formula कि आपको सक्सेस मिलेगी, बट ये ज़रूर है कि कुछ अंडरलाइंग मैसेज है या कोई चीज़ की ग्रोथ हमारे लाइफ में ज़रूरी है जिसके कारण ये पैटर्न्स रिपीट हो रहे हैं। तो कैसे लगे आपको ये पॉइंट्स, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। एंड प्लीज़ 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 मेरी चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे जुड़ सकें। Thank you so much for watching. I will see you in another video. Till then, bye.